हर हर महादेग आज हम आपको सूरेज ग्रहन की पूरण जानकारी दे रहे हैं सबसे पहले बात करते हैं सूरेज ग्रहन लगता क्यूं है सूरेज ग्रहन तब लगता है जब प्रिथ्वी सूरेज और चंद्रमा एक ही रेखा में आ जाते हैं और चंद्रमा की छाया सूरज पर पड़ती है, तो इस वज़ा से सूरे पर कुछ समय के लिए अंधेरा हो जाता है, फिर बैस सूरेज की कुछ यहां सारी रोशनी को रोक लेता है, इस से धर्ती पर साया फैल जाता है, इस घटना को सूरे ग्रहन कहा जाता है, सूरे ग्रहन केवल अमावस को ही लगता है, साल दो हियार चौविस में दो सूरे ग्रहन लगने थी, पहला सूरे ग्रहन आठ एप्रल को लगा था, वही दूसरा सूरे ग्रहन दो अक्तूबर दिन बुद्वार को लगेगा, अच्छे से समझने के लिए अंध तक बने रहें, दो अक्तूबर दो हिजार चौविस में दिन बुद्वार को सूरे ग्रहन है, जो भारतिय समय के अनुसार रात नौ बज कर तेरा मिनट से शुरू होगा, और सूरे ग्रहन का परम ग्रास होगा, रात बारा बज कर पंदरा मिनट पर, सूरे ग्रहन समाप्त होगा, सुबर तीन बज कर सत्रा मिनट पर, इस ग्रहन का समय छे ग्हंटे और चार मिनट तक रहेगा, ये सूरे ग्रहन, दक्षने अमेरिका, पुत्री अमेरिका, परशान्त महासागर, अटलांटिका महासागर, न्यूजिलेंड, आदे देशों में कुछ समय के लिए दिखाई देगा, इसके इलावा चिली, अर्जन्टीना, ब्राजील, मेक्सिको और पेरु में ये पूर्ण रूप से दिखाई देगा, रात होने के कारण ये सूरे ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा, हर हर महादेग, आशा करता हूँ, आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, जोदी आपको मेरा वीडियो पसंद आया, लाइक और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्क्राइब करें, हर हर महादेग, अच्री र Kundal दो पूम नहीं पसंद एंज पहजश करें, हर